नमस्कार दोस्तों, रक्षाबंधन की इस पवित्र बेला पर आइए आज सुनते हैं डॉक्टर Rajni Ranjana जी द्वारा रचित एक बेहद ही अनोखी और खूबसूरत कहानी, साजिद भाई। घर के सहन में घुसते हुए कहकशा ने खनकती हुई जो हँसी सुनी, उसकी खुशी आसमान छूने लगी। नाजुक कांच के प्याले में पानी भरकर हल्की चोट करने से जैसी आवाज़ निकलती है, वैसी ही हँसी है उसकी रेहाना खाला की बेटी महनाज की। महनाज नवे दर्जे तक कहकशा की हमजोली बनकर रही है। एक साल सीनियर थी तो क्या, थी तो उसकी बचपन की सहेली ही ना। चिक उठाकर कमरे में कदम रखते हुए कहकशा ने पलंग के पास खड़ी महनाज को लिपटाकर खुशी से दो चक्कर घुमा दिए। दोनों सहेलियाँ एक दूसरे को पाकर निहाल हो गईं। माशाअल्लाह, कितनी खूबसूरत निकली है कहकशा। अरे आपा, कहाँ छुपा कर रखा था इस हीरे की कनी को? तेज धूप से आने और कमरे में हल्का अंधेरा होने की वजह से कहकशा और किसी को देख ही नहीं सकी थी। अपनी धुन में मस्त कहकशा चौंक पड़ी। कमरे में निगाह घुमाई तो पलंग पर खाला जान और बगल की कुर्सी पर साजिद भाई बैठे थे। अस्सलाम वालेकुम खाला जान, कहते हुए दुपट्टा सर पर संभाला। आधा बस साजिद भाई, कहकर जो अपने खालाजाद भाई की ओर देखा तो उनकी निगाहें देखकर सिहर उठी। न जाने कैसा कैसा भाव उनकी आँखों में था। कैसा वह जान नहीं सकी। हाँ, इतना ज़रूर जान गई कि चार बरस पहले वाले साजिद भाई की निगाहें तो नहीं हैं वे। शर्म से आँखें झुकाए सक पकाते हुए उसने महनाज का हाथ पकड़ा और बगल वाले कमरे में चली गई। अम्मी और खाला जान दोनों ही उसकी शर्म और घबराहट देखकर बेसाख्ता हंस पड़ी। उस हँसी ने उसका पीछा दूसरे कमरे तक किया। उसने अपने धड़कते दिल पर किसी तरह काबू पाते हुए महनाज से पूछा, कब आई महनाज? कैसी रही इतने दिनों? वहाँ मुंबई में मेरी याद तो क्या खाक आई होगी तुम्हें? नया नया माहौल, इतना बड़ा शहर। कहकशा ने इतने सवालों की बारिश सी अपनी अनछुए कुंवारे दिल को संभालने के चक्कर में कर दी। अरे रुक रुक, जरा सांस तो ले ले। एकदम किसी एक्सप्रेस मेल की इंजन की तरह सवालों के इंजन दौड़ा दिए मुझ पर। अरे मैं क्या भागी जा रही हूँ? अब आई हूँ तो तेरे सारे सवालों के जवाब देकर और सिर्फ एक सवाल का जवाब तुझसे लेकर जाऊंगी।
महनाज के होठों पर मुस्कुराहट थी और नज़रों में चुलबुली शरारत। हाँ तो सुन अपने जवाब। दो घंटे पहले ही आई हूँ। मुंबई में चुस्त दुरुस्त रही। रही तेरी याद की बात तो मुझसे भी ज़्यादा तेरी याद तो साजिद भाई और अम्मी जान को आती थी। जाने मन, सुन, शहर कितना भी बड़ा क्यों ना हो, पर उसमें तुझ जैसी दोस्त नहीं, इसलिए मेरा मन वहाँ नहीं लगता। सुन लिए ना अपने जवाब? हाँ हाँ सुन लिए शहजादी, अब अपना सवाल पूछिए। माँ बदौलत वायदा करते हैं, आपके एक एक सवाल का माकूल जवाब दिया जाएगा। मन के स्थिर होते ही कहकशा का मस्खरापन फिर जोश मारने लगा। उसने अपनी बात इस नाटकीय अंदाज में कही कि महनाज की हँसी फिर खनक उठी। कहकशा ने भी उन्मुक्त हाथ बिखेरा। तभी दरवाजे पर खड़ी शबाना ने टेबल पर नाश्ता लग जाने की सूचना दी। तुम चलो महनाज, मैं दस मिनट में आई। वह डाइनिंग हॉल में पहुँची तो अब्बू, अम्मी, खाला जान, महनाज और साजिद भाई कुछ इस तरह बैठे थे कि महनाज और साजिद भाई के बीच की कुर्सी उसके लिए खाली थी। वह सकुचाती हुई सिमटी सिमटी सी उस पर बैठ गई। दोपहर में साजिद भाई की जो निगाहें उसने देखी थी, उन आँखों से निगाहें चार करना उसके वश की बात नहीं थी। एकाएक कैसे से हो गए साजिद भाई? उसने सोचा। उसे तो चार बरस पहले वाले साजिद भाई की ही याद थी। जिन साजिद भाई को वह जानती थी, उनकी निगाहें ऐसी कब थी? उसके पीछे पीछे पूरे आँगन में भागने वाले साजिद भाई, बाग में कैरियों के लिए पेड़ पर चढ़ने, उसके और महनाज के दुपट्टों के छोर कैरियों से भरने वाले साजिद भाई। कहकशा के पैर में चोट लगने पर अपना सफ़ेद शफाक रुमाल चोट पर बांधने वाले साजिद भाई। खून से लथपथ रुमाल नल के नीचे धोते हुए साथ साथ कमबख्त कहकशा ने मेरे रुमाल का सत्यानाश पीट दिया, कहकर होठों ही होठों में मुस्कुराने वाले साजिद भाई। यानी कि बिन भाई की कहकशा को भाई की कमी ना खलने देने वाले उसके अपने साजिद भाई को ही जानती रही है अभी तक वह। ऐसी सहम कर तो कभी नहीं बैठी साजिद भाई के पास वह। कहकशा यंत्रवत चाय पीती रही, मेवों की गिरियाँ कुतरती रही। उसे सभी के चेहरे रहस्यमय लगने लगे। अम्मी लगातार भीगी पलकों से उसे निहार रही थी। अब्बू की पेशानी पर भी कुछ कुछ फ़िक्र झलक रही थी। लरसते हुए लफ्जों में कहकशा ने अम्मी से पूछा, क्या बात है अम्मी? क्या सोच रही हैं? बेटा, मुझे आपसे कुछ पूछना है।
साजिद ने कनखियों से कहकशा को देखा। कहकशा की आवाज़ हलक में ही फंस कर रह गई। वह पसीना पसीना हो उठी। बमुश्किल बोली, जी, फरमाइए। बगल में बैठी महनाज ने उसकी हथेली हौले से दबा दी और वह थी कि वह अपनी पसीने से भीगी हथेली उसके नर्म हाथों से निकाल भी नहीं पा रही थी। तू हट, मैं पूछती हूँ। महनाज को हटाकर खालाजान कुर्सी पर बैठती हुई बोली, बेटा कहकशा, जब तुम सालेक की रही होगी तभी मैंने तुम्हारी अम्मी से तुम्हें अपने साजिद के लिए मांग लिया था। खाला जान का हाथ उसके शानों पर थपकियाँ सा दे रहा था। उसकी साँसें तो क्या धड़कने तक थमी जा रही थी। आज वह दिन आ गया है जिस दिन का इन आँखों को इंतज़ार था। अब चूँकि नया जमाना आ गया है, तुम दोनों की रजामंदी लेनी भी ज़रूरी थी, वरना तो मैं बारात साथ। खाला जान ने और क्या क्या कहा होगा, कहकशा सुन ही कहा सकी। उसे लगा गर्म चाय और टूटी हुई प्यालियों की किरचों सहित पूरी टेबल उसके नन्हे से दिल पर उलट गई। कांच उसके भीतर गहरे धंसते जा रहे हैं। साजिद ने उसके मौन को स्वीकृति मानकर सबकी आँख बचाकर चुप से उसकी हथेली थाम ली। भरपूर आत्मबल लगाकर उसने अपनी हथेली आज़ाद की। एक भी लफ्ज बोले बिना वह भागकर लॉन में आ गई। सुंदर लाल फूलों से लदे गुलमोहर के पेड़ तले बने गोल चबूतरे पर आ बैठी। ठीक वैसे ही जैसे कोई गौरैया आंधी से डरकर अपना घोंसला छोड़कर किसी की मुंडेर में अपना सिर छुपा लेती है। थोड़ी ठंडी हवा लगी तो सांस आई। उसकी आँखों के सामने उसकी बचपन की सहेली गोधूली का संयुक्त परिवार आ गया। छह अदद सगे, चचेरे, तैरे भाइयों की इकलौती बहन गोधूली का चहकता मुखड़ा घूम गया। आज ही तो कॉलेज में बड़े शौक से मिठाई का डिब्बा खोलती हुई वह चहकी थी। आज अपने ताऊ जी के बेटे मधुर भैया के फलदान की मिठाई खिला रही हूँ, ले मुंह मीठा कर, कहकर उसने बड़ी उमंग और प्यार से भाभी की तस्वीर को कई बार चूमा था। गोधूली के चेहरे पर इंद्रधनुषी सारे रंग बिखेरने लगे थे। पिछले साल रक्षाबंधन पर जब कहकशा गोधूली के घर पहुंची थी तो वह कीमती राखियों और दीपकों से सजे पूजन थाल सजाए बैठी थी। कहकशा को राखी बांधती गोधूली बड़ी अच्छी लगती। उससे भी बेहतर थी प्यार की मोहकता में धुली बसी फिजा, महकते फूलों के बीच चहकते भाई बहन के चेहरे। ऐसे में उसे साजिद भाई किस कदर याद आते थे कि ना चाहते हुए भी उसकी आंखों की कोर नम हो जाया करती थी।
आज वह कुरान पाक पर हाथ रखकर कसम खा सकती थी कि जब जब भी गोधूली ने अपने भाइयों की बात चलाई या जब भी कहकशा के मन में भाई की तमन्ना जागी, उसके जहन में साजिद भाई ही उभरे थे। आज भी कॉलेज से घर आते हुए राखी की जगमग दुकानों पर उसके कदम ठिठके थे। उम्मीदों और भाई के प्यार ने उस दुकान की सबसे खूबसूरत राखी का इंतखाब किया था, लेकिन उसी लम्हा उसकी पुरश्क नज़रों ने उसे धुंधला भी कर दिया था। जिस शख्स को वह अब तक भाई की तरह चाहती रही है, उसे ही शौहर। छी, इतनी ओछी बात तो कहकशा सोच भी नहीं सकती। अल्लाह, उसने एक लंबी सांस छोड़ी। उसे लगा वह बहुत देर से सांस रोके बैठी थी। इस लंबी सांस ने उसकी घुटन कुछ कम की। उसने सोचा, बचपन से आज तलक दिन में कितनी ही बार वह साजिद भाई साजिद भाई कहती रही। तब तो अम्मी ने एक बार भी नहीं टोका, ना कुछ बताया। आज अचानक सर पर बम सा फोड़ दिया। उसने कातर होकर खुदा को याद किया। या मेरे खुदा, किससे कहूँ अपने मन की बात? कौन समझेगा मेरे जज्बात? वह बुदबुदाई। गोधूली को फ़ोन करूँ, पर गोधूली की बात यहाँ कौन सुनेगा भला? अम्मी को घर बैठे इतना उम्दा रिश्ता मिल रहा है। वो तो बिल्कुल नहीं सुनेंगी। हो सकता है अम्मी उसे समझाते हुए कहें, बेटी, हमारे यहाँ रिश्ते माँ जायों के अलावा फूफी, खाला, चचा के बच्चों में जायज़ हैं। फिर महनाज से, पर महनाज भी अपने भाई का ही सुख देखेगी। सोचते सोचते वह अनायास ही स्पष्ट बोल गई, कौन कहता है महनाज अपने भाई का ही सुख देखेगी? तू बोल तो मेरी जान, फिर देख कमाल। महनाज की आवाज़ सुनकर कहकशा चौकी और वास्तविक दुनिया से जुड़ी। तिनके का सहारा मिला जैसे। उसने महनाज के दोनों हाथ थाम लिए। अब तक रह रहकर झरती आँसू की फुइया धार से बरस पड़ी। आँसू और सिसकियों के बीच वह महनाज को हमराज बनाती गई। मन पर पड़ा बोझ और भी हल्का हो गया जब महनाज ने वायदा किया कि वह यह इनकार घर के बुज़ुर्गों तक पहुँचा देगी। चांदनी बादलों के आगोश में सिमटी, अलसाई, कभी इस करवट, कभी उस करवट पड़ी थी। साजिद की निगाहें कहकशा के कमरे में झूलते पर्दे पर ठहरी थी। कमरे से अम्मी की और कभी खाला जान की अस्पष्ट सी आवाज़ आ जाती। स्पष्ट थी तो कहकशा की सिसकियाँ।
एकाएक साजिद को लगा, चार साल पहले वाली कहकशा एक बार फिर पेड़ से गिर गई है। पैरों से खून टपक रहा है। वह कुछ बोल नहीं पा रही है। बस हिलक हिलक कर रोए जा रही है। उसकी हालत देखकर साजिद ने तब महनाज को डांटा था। नहीं संभाल सकती थी तो दरख्त पर चढ़ाने क्यों चली थी? आज भी उसने बेसाख्ता महनाज को ही आवाज़ लगाई। महनाज या तो सुन नहीं सकी या सुनकर भी अनसुना कर गई, वह नहीं आई। साजिद की सोच भटकने लगी। चार बरस का अरसा बहुत होता है क्या? मासूम कहकशा किसी और को? या फिर मैं ही उसे पसंद न हूँ? अजीब नाइंसाफी है। लड़की है तो क्या? है तो कहकशा भी दिलो दिमाग वाली शख्सियत। मैं भी कितना बेवकूफ़ हूँ। कम से कम एक ख़त के ज़रिए अपने मन की बात ज़ाहिर तो करनी चाहिए थी मुझे। एकाएक पैगाम ही लेकर आ धमका। तभी कमरे से आती एकदम स्पष्ट सी आवाज़ से साजिद की तंद्रा टूटी। कहकशा की भीगी भीगी आवाज़ ने साजिद के कानों को छुआ। खुदा के लिए मुझे अकेली छोड़ दीजिए, मैं खुद उनसे बात कर लूँगी। खाला जान, प्लीज़। बादल का नन्हा सा टुकड़ा साजिद की पलंग पर अलसाई पड़ी चांदनी को निगलने लगा था। कहकशा के अनदेखे, अनछुए अश्क ओस बनकर उसका मन भिगोने लगे थे। उसका दिल चाहा वह अम्मी, खाला, अब्बू से चीख चीख कर कहे कि क्यों पीछे पड़े हैं सब उस नन्ही सी जान के। उसका दुख, उसकी मजबूरी भी तो समझे कोई। उसने ज़ोर से महनाज को आवाज़ दी। महनाज भी आंचल से आँखें पोंछती सामने खड़ी हो गई। महनाज, साजिद ने पिघलते स्वर में कहा। उसे लगा कहकशा के आँसू उसकी आवाज़ पर बरस गए हैं। भीगी आवाज़ वाले फंसते गले को हल्की खखार से साफ़ करते हुए पूछा, क्या बात है नाज? कहकशा इस कदर रो क्यों रही है? क्या मैं उसे पसंद नहीं? नहीं भाईजान, आपको तो वह बहुत चाहती है। फिर किसी और से निकाह चाहती है? नहीं मेरे भाई, यह बात भी नहीं। दरअसल वह आपको महनाज की आधी बात एकाएक बज उठे फ़ोन से अधूरी रह गई। साजिद ने निपटाने वाले अंदाज से रिसीवर उठाया। हेलो, साजिद। जी हाँ, इसी नंबर से। मैं गोधूली बोल रही हूँ साजिद भाई, आप कब आए? कहकशा तो बड़ी तारीफ़ करती है आपकी। कहती है, गोधूली, तेरे छह भाई मिलकर भी मेरे एक ही भाई साजिद से मुकाबला नहीं कर सकते। आपसे मिलने की बड़ी तमन्ना है। कब आऊँ? साजिद उस जल तरंग सी आवाज़ वाली वाचाल लड़की की बात सुनकर चकरा गए। तेरे छह भाई मिलकर भी मेरे एक ही भाई।
फ़ोन पर सुने गए शब्द उसके दिमाग पर लगातार घन पीटने लगे। सच तो है, कहकशा कैसे कर ले निकाह मुझसे, यानी अपने ही भाई से। और मुझे भी तो वह हमेशा नन्ही गुड़िया सी दिखती रही है। क्या आज तलक कभी मैंने उसका घूंघट उठाने का ख्वाब भी देखा है? हाँ, कहकशा की डोली को कांधा देने का ख्वाब उसने बचपन से कितनी ही बार देखा है। फ़ोन से लगे कान में गोधूली की कुछ तेज चहकती हुई आवाज़ पड़ी। अरे, कहाँ खो गए साजिद भाई? कल रक्षाबंधन है, कहकशा हर साल मेरे घर इस दिन ज़रूर आती है। आप भी साथ में आइए ना, कल मुकाबला हो ही जाए। गोधूली की खनकती हुई हँसी फिर फ़ोन पर गूंजी। जी अच्छा कोशिश करता हूँ, कहकर साजिद ने फ़ोन झटके से रख दिया। महनाज अब तक खड़ी थी। साजिद ने पूछा, अम्मी और खाला जान को मालूम है यह बात? कौन सी बात भाईजान? महनाज चकरा गई। यही कि कहकशा मुझसे निकाह क्यों नहीं चाहती? पता है भाईजान, सब पता है। अम्मी को तो मैंने ही बताया है और कहकशा भी तो तब से बार बार यही दोहरा रही है। पता कैसे नहीं, सब पता है, फिर भी। महनाज के स्वर में बड़ों के प्रति बेबस उपेक्षा और कहकशा के प्रति हमदर्दी साफ़ सुनाई दी। सबेरे साजिद फिर चार बरस पहले वाला साजिद बन गया। कहकशा के उदास मुख पर निगाह पड़ते ही कलेजे में कुछ कसक उठा। उसे अनदेखा कर वह कहकशा की कलाई ज़बरदस्ती पकड़कर बोला, कहकशा, तैयार हो जा, चल आइसक्रीम खाने चलते हैं। अरे हाँ तेरी वो सहेली है ना गोधूली, रात उसका फ़ोन आया था, तुझे तो बुलाया नहीं। हाँ मुझे बड़े इसरार से बुलाया है। सोचता हूँ उसकी दावत कबूल कर लूँ। तू मुझे उसके घर ले चलना, जरा वह भी तो देखे कि कहकशा का। बात को अधूरी छोड़कर साजिद होठों में मुस्कुराया। चार बरस पहले वाले खिलंदड़े साजिद का नेह भरा हाथ सिर पर महसूस करते ही कहकशा की रुलाई फिर फूट पड़ी। बड़ी कोशिश और मिन्नतों के बाद कहकशा तैयार हुई। घर में सब खुश थे कि साजिद और कहकशा घूमने जा रहे हैं, अब तो बात बन ही जाएगी। गोधूली का घर मिठाइयों, सेवइयों और अगरू चंदन की मिली जुली खुशबू से भरा था। गोधूली उन्हें देखकर खुशी से उछल पड़ी, लेकिन कहकशा की दर्द भरी आँखों में झाँक कर हैरान रह गई। महनाज और साजिद भाई आए और कहकशा उदास रहे। तभी माजी ने पूजा के लिए आवाज़ दी, चलो बिटिया, भाइयों को राखी बाँध दो, कब से भूखी प्यासी बैठी हो।
आई बड़ी माँ, गोधूली ने वही से कहा, चलिए साजिद भाई, चले महनाज, अंदर चले। चलना कहकशा, तेरे इंतज़ार में मेरे भाई बिना राखी के बैठे हैं। अंदर पूजा घर में घी के दीपक, रोली, अक्षत, मिठाई, जवाकुरो और राखियों से सजी छह थालियाँ रखी थी। एक बड़ा दीपक भगवान के चरणों में चल रहा था। ठीक भगवान के आगे गोधूली के सभी भाई आसनों पर बैठे थे। लड़कियाँ माजी के पास बैठ गईं। साजिद की आसनी भाइयों के बगल में बिछी थी। वह वहाँ बैठ गया। राखी बांधती गोधूली को देखकर कहकशा की आंखें झील बन गईं। महनाज ने बैग से निकालकर चांदी की छोटी सी प्लेट में रोली, अक्षत, मिठाई और राखी सजा दी। कहकशा हैरान परेशान देख रही थी। माजी ने कोई और दीपक न देखकर भगवान के आगे का दीपक महनाज की थाली में रख दिया। गोधूली के राखी बांध चुकने के बाद महनाज ने इधर वह थाली कहकशा के हाथ में दी। उधर साजिद ने अपनी दृढ़ कलाई उसके आगे बढ़ा दी। कहकशा ने पूरी झील खाली करके उस कलाई को धो डाला। फिर भी उस झील में दीपक की हजार हजार शिखाएं तारों भरे आकाश के बिंब सी चमकती रहीं। भाई पर न्योछावर होती निगाहों से कहकशा ने गोधूली की ओर देखा। मानो कहा, देख गोधूली, तेरे छह भाई भगवान की दीप ज्योति से आरती नहीं पा सके। मेरे एक ही भाई ने। साजिद की खुली हथेली पर राखी के उपहार स्वरूप हीरे की अंगूठी जगमगा रही थी। घर आकर साजिद ने अपनी खाला जान को कंधे से थामते हुए कहा, आप कतई फिक्र ना करें खाला जान, अब महनाज की तरह मेरी इस बहन की शादी की सारी जिम्मेदारी मेरी होगी। अम्मी, अब्बू और खाला जान हैरान थे और तीनों भाई बहन रसगुल्लों के लिए झगड़ते हुए पूरे आंगन में धमा चौकड़ी मचा रहे थे। सारा आंगन खुली खुशनुमा धूप से जगमग कर रहा था। बादल छट गए थे। गुलमोहर ने जमीन को फूलों के तोहफे देकर सजा डाला था। दोस्तों, इसी प्यारी सी, मासूम सी और एक गहन विषय को सामने रखती खूबसूरत सी कहानी के साथ अब चलती हूँ। बहुत जल्द फिर मिलूंगी। तब तक अपना और अपनों का बहुत सा ख्याल रखें। चैनल पर पहली बार आए हो या अब तक ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। कहानी से संबंधित अपनी प्रतिक्रियाएं हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। स्वस्थ, सुरक्षित और प्रेममय रहें। नमस्कार।